हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल में स्वागत है। थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स. और फ्रेंड्स अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और comment ज़रूर करें, subscribe करें मेरे चैनल जैसे मेरे वीडियोस आए तो आप इसको तुरंत फॉलो कर पाएँ। तो दोस्तों मेरा आज आई शेडो का जो बेसिक कलर है आई शेडो का वो है पिंक और ब्लू मैं इस्तेमाल करने वाली हूँ। इसमें ब्लू ग्लिटर देके बहुत ही ट्रेंडिंग एक आई शेडो का कलर है, बहुत ही पॉपुलर है। तो इसको फॉलो करें आप और कोशिश करें ऐसे मेरे साथ इसको आई शेडो आप अप्लाई करें। तो बहुत ही आसान तरीका है और बहुत ही अच्छा एक खूबसूरत eye makeup मैं आज आपको दिखाने वाली हूँ। तो दोस्तों प्लीज़ subscribe करें मेरे चैनल। तो आप देख रहे हैं तो मेरा जो बेस कलर है इसमें पिंक कलर मैंने इस यूज़ किए हैं। तो आप पहले देखें पिंक जो शेड है उसको मैं आउटर से इनर कॉर्नर में पहले अप्लाई कर चुकी हूँ। फिर ब्रश से उसको अच्छे से ब्लेंड मैं कर ब्लेंड करना है आपको। फिर दोस्तों जो मेरा क्रीज़ है उसमें मैं आज कट क्रीज़ मेथड नहीं अप्लाई कर रही हूँ क्योंकि बहुत कोई है जिनको परफेक्ट कट क्रीज़ बनाने नहीं आते हैं, तो ये बहुत ही आसान एक तरीका है, आप ऐसे भी कर सकते हैं। तो गाइस मैंने ब्लू एक बहुत ही बहुत ही यूनिक एक आई शेडो का जो कलर है ब्लू, तो उसको मैंने क्रीज़ में अप्लाई करके अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। मेरा जो ब्लेंडिंग ब्रश है, आई ब्रश है, तो दोस्तों मैं ब्रश के बारे में भी एक दिन डिटेल में आप लोगों को क्लास में माने मेरे ब्लॉग में बताऊंगी क्या क्या ब्रश आप कब इस्तेमाल कर सकते हैं, इस्तेमाल करने से अच्छा होगा। तो फिर से मैं आउटर कॉर्नर में पिंक मेरा जो शेड है आज पिंक के ऊपर मैं मेरा बेस आई शेडो मेकअप है तो मैं पिंक शेड अप्लाई कर रही हूँ। और आउटर कॉर्नर में जैसे दोस्तों मैंने पहले भी आप लोगों को बोल बताए हैं कि प्लीज़ आप लोग आउटर कॉर्नर में थोड़ा सा डार्क शेड का अप्लाई करें। तो जो मेरा क्रीज़ है उसमें मेरा ब्लू मैंने अप्लाई कंप्लीट हो गया मेरा एप्लीकेशन आई शेडो। तो दोस्तों मैं इसमें जैसे ग्लिटर अप्लाई करने वाली हूँ तो ग्लिटर ग्लू मैं इस, इसमें अप्लाई कर चुकी हूँ पहले करके। फिर मैं मेरे जो ग्लिटर्स है उसको मैं अप्लाई कर रही हूँ। आप लोग कोई भी shimmery eye shadow, highly pigmented eye shadow इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप आपको ग्लिटर ही इस्तेमाल करने हैं। तो और एक शेड मैं लाइन जैसे एक लाइन दे रही हूँ जिससे ये और भी खूबसूरत लगेंगे मेरे आई शेडो eye makeup. तो ये एक पर्पल कलर का मैं लाइनिंग लाइन दे रही हूँ मेरे ग्लिटर के ऊपर। फिर आउटर कॉर्नर में मैं पर्पल कलर को भी पर्पल कलर फिर से मैं अप्लाई कर रही हूँ। और अच्छे से अच्छे से बहुत ज़्यादा ध्यान रख के आप लोग को ब्लेंड करना है आई शेडो एक जगह आई शेडो जैसे एक जगह ना हो जाए, बहुत ही अच्छे तरीके से आपको ब्लेंड करना है। फिर जैसे बहुत ज़रूरी है आप इसको लाइन दे आई शेडो परफेक्ट एक लाइन दिखाने के लिए बहुत ज़रूरी है। फाउंडेशन या कंसीलर लेके आप इसको क्लियर लाइन दे कि आपका आई शेडो का लाइन कैसा है, कहाँ कहाँ तक हुआ है कहाँ कहाँ तक ख़त्म हुआ है। फिर आ, मैं अप्लाई करने वाली हूँ लाइनर आई लाइनर और काजल ब्लैक। आप लोग कोई भी कलर काजल ऐसा नहीं ब्लैक ही इस्तेमाल करने ये जो आई शेडो का शेड है मेरा जो बेस्ड है पर्पल ब्लू और पिंक के ऊपर तो इसमें आप लोग ब्लू पर्पल जो लाइनर आई लाइनर और आई काजल आते हैं वो वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही बेहतर एक लुक लाएगा। तो मैं ब्लैक जो लाइनर है पहले इस्तेमाल कर रही हूँ दोस्तों फिर उसके ऊपर मेरा जो ग्रीन शिमरी लाइनर है उसको मैं इस्तेमाल कर रही हूँ और बहुत ही लाइट एक ब्लैक काजल मैं लगाने वाली हूँ। इसको बहुत हल्का रखना है क्योंकि मेरा Eye makeup में ग्लिटर मैं इस्तेमाल की हूँ तो बहुत अच्छा लगेगा। किसी को भी लेंसेज पसंद है तो आप लेंस का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेंस भी काफ़ी अच्छा लगेगा इस Eye makeup में। तो दोस्तों आप देख रहे हैं नीचे भी मैं थोड़ा सा अप्लाई कर रही हूँ मेरा जो शिमरी लाइनर है। और दोस्तों बहुत बहुत ज़रूरी है कि आप ब्रश लेके एक बहुत ही अच्छा सा एक परफेक्ट ब्रश लेके आप जो शेड आप अप्लाई किए हैं उसको थोड़ा नीचे भी आप अप्लाई करें। जैसे मैं ब्लू कलर ब्लू पिंक मिला के, जैसे मेरा ब्लू खास करके मैं ब्लू कलर इसमें इस्तेमाल कर रही हूँ आइज़ के नीचे। तो ये बहुत ही बेहतर है, आप देख रहे हैं कितना खूबसूरत एक Eye makeup को मेरा इन्हेंस कर रहा है, कितना खूबसूरत बना रहा है इसको, जैसे ब्लू मैंने अप्लाई किए हैं नीचे। हमेशा ये ज़रूरी नहीं है कि आप लोग नीचे ब्लैक का ही इस्तेमाल करें कलर का। जैसे Eye makeup ज़रूरी होता है, जैसा मेकअप में चाहिए उस, उसी हिसाब से आप लोग इस्तेमाल कीजिए शेड्स कलर आई पैलेट से ले लेके। तो outer corner sorry inner corner और आईब्रोज़ के नीचे जैसे आ, मेरे सजेशंस रहते हैं कि हमेशा हमेशा आप हाइलाइटर का इस्तेमाल करें, कभी ये काम ना भूलें तो Eye makeup आपका इनकम्प्लीट रह जाते हैं। तो दोस्तों I hope दोस्तों ये वीडियो मेरा आपको बहुत ही पसंद आया होगा, बहुत ही हेल्पफुल रहेगा बिगिनर्स के लिए। तो दोस्तों प्लीज़ शेयर, लाइक और subscribe ज़रूर करें और comment करें। तो बाय दोस्तों।